हलो गाईज, वेलकम टो अचीव आईएज, मैं नेम इजायुश मिठीज, वीडियो में हम 3 मार्च 2020 का दा हिंदू एटो लेलेस करेंगे हमारे बहुत सारे कॉर्सेज, अलग-अलग सब्जेट के, अलग-अलग स्टेंडर बुक्स के आते हैं ज्यादा जानकर ये के लिए आप हमारे डिस्क्रिप्शन में जा सकते हैं, हमाँ पर आप तरह तरह की टेस्स देख सकते हैं, चलिए शूरू करता हमारे पहले आर्टिकल से, वह हैं सेफगाड़िड अंडर्माइड, हाली में आपने न्यूज में सुना होगा कि दिल्ली सरका आते बोली, तो यहां पे दिल्ली सरकार के पास क्या था एक पावर थी, कि जुडिशिरी इस चीज का असेस्मेंट करती, उससे पहले सरकार जो है, या फिर पुलिस अगर आगे ट्राइल करती, उससे पहले सरकार को परमिशन देनी होती है, सरकार को पुरी प्रोपर चेकिं से पेंडिंग था, दिल्ली सरकार जो है चेक कर रही थी, फेक्ट से एविडेन्स चेक कर रही थी, दिल्ली सरकार प्यारोब भी लग रहा था, कि इतने साल हो था कि रोक की क्यों रखा गया है, और हाली में दिल्ली दंगों के बाद से, दिल्ली सरकार ने अब मंजूरी दे दिया है प्रश्ण नहां पर यह उठ रहा है क्या दिल्ली सरकार ने facts और evidence चेक किये थे और facts और evidence चेक किये थे तो क्या थे वो facts और evidence जिस वज़े से sedition के लिए केस में उनको जो है आगे trial की मंजुरी दे दी गई है इसकी जवाब में आमानी पार्टी की जो दिल्ली में सरकार है उन्होंने justification दिया है कि basically यह judicial matters में policy of non interference अपनाती है कि हम जो है judicial matters में interfere नहीं करते और यह जो stance था आमानी पार्टी का दिल्ली सरकार का यह completely unacceptable है क्योंकि superior courts ने बार बार stress किया है हमारे कि sanction इस तरीके इसे नहीं दी जाए कि police ने कहा कि हाँ police के पास case आया fire register हुई या फिर लगा कि इस तरीके का काम हुआ है और government बिना दिमाग लगा ट्राइल की और judiciary की जो process की मंजूरी दे दी जाए application of mind इसमें होना चाहिए superior courts ने कहा है यह बार बार वरना इतने सारे cases courts में आएंगे कि आप सोच भी नहीं सकते हैं तो government को यहाँ पर decide करना था कि क्या इतना सबूत इतना enough material इतने fact इतने evidence है कि यह conclude कर सकती है कि जो speech और slogans दिये गए थे JNU में वो public order create public disorder create कर सकते थे या फिर violence पे जो है काफी यह violence को भड़का सकते थे क्या ऐसा सबूत है अब यह सबूतों को देखने के बाद ही मंजूरी दे सकती है सरकार मंजूरी देना होता है सरकार को तो basically यह चीज क्यों है कि सारे facts और सबूत सरकार देखे basically safeguard है safeguard है एक तरह का किन लोगों के लिए जो लोग बेकसूर होते हैं जिन पर जबर्दस्ति प्रोस्क्यूशन किया जाता है जिनका गलत इल्जाम लगया जाता है तो सरकार अगर एक बार चेक कर लेती है facts or evidence फिर जाके यह प्रूव हो जाता है कि हाँ यह आदमी पर करके इसको कई बार की टीजिस में बिला है क्योंकि कई बार के होता है corruption cases में सरकार के पास पूरी सबूत होते हैं लेकिन उसके बावजूद भी public servants को बचाय रखती हैं जिन पर corruption का चार्ज लगा है लेकिन इस safeguard होना भी जरूरी है क्योंकि अगर एक इस safeguard का बुरा फाइदा बुरे अगर आदमी इस safeguard का फाइदा उठा रहे हैं तो अच्छे आदमियों के लिए यह चीनना नहीं चाहिए न फिर इसका होला यह तो नहीं कि अच्छे आदमियों का देना बंद कर दो तो यह जो section है IPCRPC के section 196 में भी available अलग है थोड़ा सा लेकिन section 153 A में भी है section 295 A में भी है तो रीजन यह है इस section का इस safeguard का इस procedure का कि यहां पर के वाले पुलिस officer के मान लेने से कि इस आदमी ने offense किया है यह सही नहीं होगा इसके लिए government के स्कूर्टरी जनूरी जरूरी है ताकि यहां पर पुलिस वाले गलत तरीके से या फिर जो प्रोविजन है इसका अनलो judiciary ही decide कर सकती है हम जो है judiciary में इंटरफरेंस नहीं करेंगे जो दिली सरकार कह रही है तो यह तो एक तरीके से इन्हों ने जो अब तक प्रक्रिया चलती आ रही है उसके उपर डिसर्विस अपनाई है बेसिकली कनाईया को और उसके नो साथ ही थे जिनको बुक किया गया था कि उन्होंने जो है seditious slogans लगाए थे जेन्यों में फरवरी नो 2016 को दिली पुलिस ने जो है चार्ज शीट फाइल किती जेनरी 2019 में और जो रूलिंग पार्टी है वो किटिजन कर रही थी दिली सरकार का कि इतने समय से सेंक्षन क्यों नहीं दी जारी सेंक्षन दो सेंक्षन दो हाला कि सेंक्षन देने के लिए सबूत भी होना चाहिए था और यह देखा गया कई न्य जो डॉक्टरक्टरती फ्रपर सबूत मिलना चाहिए लेकिन अब जोघ्य साल के दिवाल संकार ने मंजुरी दे दी है तो इस टाइम मंजूरी ले जिसक टाइम हम सीडिशन लोग के ऊपर सवाल उठा रहे हैं जब सिडिशन प्रोईं के ऊपर सवाल उठा रहे हैं बत अ लेना यह सिर्डिशन के उपर निइसा पर कई सवाल उठ रहे प्र चुकि करनाटोक में आपका पता वाव JIMकर स्कुल के बच्यों के खिलाफ जो सीडिशन का केस लगा गया क्योंकि वह नाटक कैसा कर रहते जो सिए के खिलाफ था तो से आखिलेशन की प्रोबचन के रिविजिट करने की मांग उठ रही है स्क्रैप नहीं करना पूरतरी किसे हटाना नहीं है लेकिन रिविजिट करना चाहिए और इस टाइम पर अगर दिली सरकार ऐसे काम करती है कि बिना अगर प्रोस्कूशन ग्रांट कर देती है तो यह तो उल्टाए गाम हो गया तो यहां पर इस एक जो रिजन दिख रहा है और एक जो कंसर्ण सबसे बड़ा एक तो पॉलिटिकल जो कंसर्ण जो आपको मेंस की आंसर में नहीं लिखना लेकिन सेटीजन होने के नाते आपको ब वज़े से क्या होता है कि एक इमेजनरी कंस्ट्रक्ट बन जाता है कि जो स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने ऐसे नारी लगाए थे और ऐसे आरो पॉन पर लग रहे हैं यह एक जो है देश को तोड़ने की कोशिश कर रहे हैं तो यह गलत इमेज जो है बनके नजर आती बोट सर्विसेज सबका फाइनल जो प्राइज वह है तो इसका मतलब जीडीपी में कई जीडीपी गीरी है इसका मतलब कई सेक्टर्स को नुक्सान पहुचा है और बिल्गुल पहुचा है मैनिफेक्ट्रिंग टूपंट 0.2 परसंट से डिक्लाइन होई है और इलेक्रिसिटी औ और ब्यूरिकेसी मीडिया एक्ट कर रही है उस तरीके से नजर आ रहा है कि कमिनल वोईलेंस के लिए यह जिम्मेदार है अब जिम्मेदारी किसी की भी हो लेकिन गलती किसी की भी हो लेकिन कोशिश यह की जाए कि कमिनल हेट्रेंड नहीं रहे तो इस आर्टिकल में यह है क कि कर्मिनल हेटरेट नहीं रहे कि मैं आप सब लोगों से भी हाथ जोड़ की रिक्वेस्ट करता हूं कि एंटी हिंदू एंटी मुस्लिम कोई भी मैटेरियल कोई भी फेक वीडियो आपके पास आए प्लीज उसे बिना देखे बिना चेकिए शेर ना कीजिए अभी दिल्ली मे क्या ऐसा करूंगा तो यह वीडियो वारल नहीं हो जाएगी तो देश में सोशल फैबरिक जरूरी है हमारी जीडिप वैसे गिर रही है बिरोजगारी अपने चरम सीमा पर है और कोरोना वारेस के अटेकिव जैसे ग्लोबल इकनोमी डाउन है और हमेशा एकनोमी ग्रोथ त jean तो कशीष किजिए युनाइटि रही है एक रही बच्पन में हम कहान यहां पड़ते थे यह भूल गया है लखडी के गट्र को कोई बही कडास करते छले जाता है अपने दिल की बात सुनें, आसपाश शांती बनाए रखें, पुलिस की मदद कीजिए, जुडिशिरी की मदद कीजिए, और कानून काइदे लो एंड ओर बनाए रखें, पब्लिक ओर्डर को डिस्रप्ट ना करें, पुशिंग दी रॉंग एनर्जी बटन्स, ये यूपिस्टिकले काफी परफेक्ट आर्टिकल है, बेसिकली एक दशक हो गया, कोई भी मीटिंग भारत के परदान मंतरी और यूएस के राष्ट पती के बीच में ऐसी नहीं हुई, जिसमें इंडिया ने अपना जो प्रोमिस दियादा 2008 में, अमेरिका को, उसके न्यूक्लियर रियक्रस खहिनने का, उसकी याद न दिलाता हो, हर मीटिंग में ये बात छ ऐसी इस बार भी युएस प्रेसिडर्ट नोलाल टर्म जबायए, तो मोदी जी ने कहा की जिस तरीके से, जोईंड स्टेटमेंट निकल किया है, कि प्रियम इस्टर मुदीन प्रेसिडेट टर्म इंकरेंश एट नुकलियर पावर कोपरिश्एन ऑफ इंडिया लिटेड वेस्टिंग्स हाउस एलेक्टरिक कमपनी है जो युएसे किये दोनोंने six nuclear रियक्टर्स इन इंडिया को जल्दी जल्दी फैनलाईज करने कौशिच कि नुकलियर रियक्टर जिसमें नुकलियर एंधरी प्रोड्यूस होगी लेक्ट्रिसीटी में काम आएगा अब प्रशन उ अबेंडेन कर देना चाहिए ता इस प्रपोजल को यह क्लियर है कि जो इलेक्ट्रिसिटी हम अमेरिकन न्यूट्लियर रियक्टर से अगर हम खरी देंगे तो काफी एक्सपेंसीव होंगे तो अगर मेंस में कुछन आ जाए कि न्यूट्लियर रियक्टर खहिने से क्या-क्या आउटकम होंगे क्या डिसर्वडाइंट होंगे तो पहले तो आप लिखोगे कि एक्सपेंसीव दूसरी बात सेफ्टी की दिक्कत बैई 2011 में फुकुशीमा डिजास्टर था बहुत खतरनाक सीरियस एक्सिडेंट था न्यूट्लियर रियक्टर की वज़े से तो एक तो तो आप हमें जिम्मेदार नहीं ठहरा होगे तो जो कंपनी अपने रियक्टर की सेफटी नहीं ले रही उस सेफटी के साथ हम कैसे डील करेंगे तो पहला तो एक्सपेंसिव दूसरा हो गया आपका एक्सिडेंट्स वगेरा होते हैं तीसरा हो गया इंडेमिटी गारंटी क्लोज यह आप कंपन्सेशन का भी पॉइंट बना सकते हैं यानि कंपनी गारंटी लेने को तयार नहीं है जिससे हम खरीदना चाहते हैं बताओ तो इंडिया के जो में बेश बेन फिशरी होंगे इंडिया अगर रियक्टर्स इंपोर्ट करेगा तो व मादा होगा लेकिन आपको इसमदना पड़ेगा कि इंडिया के अटोमिक एनर्जी एस्टेश्मेंट की रिलेवेंस काफी कम हो रही है क्योंकि रिनेवल बढ़ता जा रहा है सोलर एनर्जी वाल्ड एनर्जी यह भढ़ती जा रही है तो अटोमिक एनर्जी का उप्योग अ हम जो है manufacturing हमारी तिनी मजबूत हो गई है ठीक है तो बेसिकली यूसे का फायदायस में कुछ भी नहीं है तो हमारे मेंस के लिए पॉइंट्स क्या है क्या हुए तीन एक्सपेंसिव सीरेस एक्सिडेंट्स और तीसरा जो है गारंटी गारंटी वाला जो क्लोज है ओके ओके और यह भी अपने गाम का नहीं यह अपने गाम का है देखो बेसिकली हमने जो है अगर मैं कोश्ट की बात करूँ कोश्ट वाले पॉइंट जो पहला बन तो उसमें आप एक बात लिख सकते हैं कि अगर हम सिक्स रियक्टर्स खरीदते हैं वैसिंग्ट हाउस से तो छे लाक करोड़ फॉर एक्जाम पर शायद हमारा बजेट इस बार का 31 लाग करोड़ का था टॉटल जितना मुझे याद है अगर मैं गलत हूं तो मुझे आप कामेंट्स केस्ट ने बता सकते हैं 6 लाग करोड़ के अगर हमें रियक्टर्स खरीदेंगे तो एकनोमिक बड़न किस प रूपय पर यूनिट मिल रही है जबकि सोलर एनरजी से तीन रूपय पर यूनिट मिल रही है और लेते हैं चलो इन यूकलियर रियक्टर में हमारे आप मजदूर सस्ते मिल जाते हैं केंस्ट्रक्शन कोष्ट काफी कम है 30 परसेंट बेगर रिड्यूस करें तो ऐसे मालो फिर भी जो है 25 पर रूपय पर यूनिट की टैरिफ लग रही है तो कोष्ट सेफटी और गारंटी दोने में दिक्कत आ रही है सोलर एनरजी की कोष्ट तो भाईया पिछले 10 सालों में 70 से 90 परसेंट तक डिकलाइन हो गई और और आगे होएगी पहुत सस्ती रिनेवल एनरजी बंदरी तो न्यूक्लियर रिनरजी पर टिकना गलत है अब चोथा पॉइंट लोंग टम कोष्ट क्या होती है भाईया लों 1386 का चर्णोबेल एक्सिडेंट हुआ था था थाउजंड स्कॉयर किलोमेटर आज भी जो है पूरी तरीके से बंद हैं वाब है कोई इंसान देख भी नहीं सकता कंटेमिनेटेड है बिल्कुल रेडियोक्टिव मैटेरियल से एक दशक हो गया होगा जब फुकुसमा डिज को स्टार इतना पैसा है किसके पास इतनी तो जीडीपी पाकिस्तान की है तो आप जो है आपको चोथा पोइंट मिल गया लॉंग टर्म कोस्ट का ठीक है मेंस के अंसर में डाल सकते हो अच्छा फुकुसमा एक्सिडेंट क्यों हुआ था बेसिकली क्या हुआ था कि यार यह यह जो कमपणी बनने वाले इसमें डिजाइन में ठोड़े सी दिक्ट आइथा तैप अब दिजाइन ने सही नहीं बताई थी अब डिजाइन से नहीं बनाई कंपणी गल्तीं कंपणी को पासा देना चीए था लेकिन नहीं किया कंपनी ने लेडियो अक्टर में 국 को जो बन कानून साइन कर रहा था लो बना रहा था अग्रिमेंट कर रहा था कि कोई भी जिम्मेदारी डिजाष्टर रहत यही कंपनी नहीं ठेर ही जाए कर रही है कि पूरी तरीके से जिम्मेदारी से मुक्त हो जाए इस टाइम पे फोरेंट सप्लाइर्स को रेशिस्ट करने के बजाए इंडियन गवर्मेंट इसको सपोर्ट कर रही है तो बिल्कुल उल्टा काम कर रहे हैं यहां पर अच्छा एक्सपीरियंस देख लेते हैं मालो अब यह एक्सपीरियंस आप जो अपने मेंस के आंसर बता सकते हो बेसिकली महाराश्थ्र में तारा पूर्वन और दो रियक्टर आये थे काफी खराब experience इनके साथ रहा है कुंडलम वन और टू रियक्टर ता मिलाड़ में कुंडलम जो यहां पर रियक्टर है जहां तक मुझे आदा इन पर nuclear cyber attack भी हुआ था भी nuclear power plant पर है तो हमारे जो strategic asset पर cyber security attack हो रहा है cyber attack हो रहा है hacking की जा रही है तो हम और nuclear reactor को कैसे बचाएंगे तो एक खत्रा यह भी आप जो है ढाल सकते हैं क्योंकि मैंने news पड़ी थी अच्छा कुंडलम वन और कुंडलम टू रियक्टर बेसिकली यह लाए थे बंद हो चुके है बंद हो चुके हैं पिसले दर्शक में उन्हें लिया था क्योंकि यह जो है काफी खराब इन्होंने प्रोडिशन प्रोडिशन किया था जितना यह कर सकते थे उसका 32 परसेंट और 38 परसेंट यह कर रहे थे इंडिया का इतिहास यह कहता है कि नुक्लियर स्टेब्लिशमेंट हूँ नक्षे निकर सकते तो पांचवा क्या है पांचवा क्या पैंट है इंडिया पूर नुक्लियर established GUY पांचवा पॉइंट आप मेंस के अंसर में डाल से तो पहला होगे आपका एक्सपेंसिव दूसरा कोष्ट तीसरा गारंटी चोथा लॉंग टम कोष्ट पांचवा इंडियाज पूर नुक्लियर इस्ट इपिस्लिवेंट टोटल एनर्जी जितनी जनरेट होती ना देश में उसका केवल तीन परसेंट नुक्लियर पावर से आती है और तीन परसेंट ही है कभी बढ़ी नहीं और बढ़ीगी भी क्यों जब रिनेवल एनर्जी आ रही है इतनी सस्ती तो बेसिकली कॉंक्लूजन के लिखोगे मेंस में आपके इंपोर्टिंग नुक्लियर रियक्टर से जोंबी आइडिया मतलब इतना सही आइडिया यह नहीं है रिशनल व्यूपॉइंट अगर आपसे देखोगे तो और कई समय पहले ही इसको जो है इस आइडिया को बंद कर देना चाहिए था गुजरात में भी एक बार प् पुरे देश के लिए सिमलर अनौसमेंट करना चाहिए अब देखो नूखल पावर इंप्रांट उरेनियम करता ता इस फ्यूल नूग्लियर रियक्टर करता है फीजन नहीं फीजन फीजन टेक्नलोजी यूरेनियम ठीक है याद रखना रिटरन टू चाहो सीन अफगनिस्तान अफगनिस्तान में वही बात हो रही है जो कल पर सो रही थी USA का फायदा हो रहा है ट्रम्प जाके अपने देश में कह देंगे देखो भई या डील करके मैं आ गया सैनिको को वापस ले आया मुझे वोड़ दो तालिबान के साथ मैंने डील कर ली तालिबान को मैंने कह दिया कि अलकाइदा के साथ तुम नहीं जुड़ोगे चलो मुझे वोड़ दो ठीक है तालिबान तालिबान का फैदा तालिबान यहां पे जैसे यूएसे के 14 महीने में यूएसे के टुप्स निकलेंगे बाहर वैसे वैसे अपना कंट्रोल बढ़ाता जाएगा अफगनिस्तान की सरकार की खुद की अपनी लड़ाके हैं खुद की अपनी टूप्स हैं उनसे सामना करना पड़ेगा तालिबान को पावर केप्चर करने के लिए हाला कि अफगनिस्तान सरकार के टूप्स इतने प्रोपरली ट्रेंड नहीं है तो तालिबान उनको आराम से हर सकता है तो तो अमेरिका के टुप्स इस वज़े से थोड़ा रुखा हुआ था तालिबान को फैदा हो रहा है नुकसान इंदिया को पता है आपको किस तरीके से होएगा और बेसिकली कल मैंने आपको सुलुशन भी बता दिया थे इस बारे में क्या कि सुलुशन से अगर आप किनों ने जो है कुछ भी कोशिश बिल्कुल सफिशन कोशिश नहीं कि कमिनल वोईलेंस रुके मैं आप आज का दा हिंदू का फ्रंट पेश पड़ोस में हमारे चीफ जिस्टीस ऑफ इंडिया ने कहा है कि हम इतना प्रेशर नहीं जह सकते उनकी बात कुछ हद तक सही है ल प्रेंट पेश पर कहीं थी आजे बात पुलिस सरकार और कोट्स कमिनल वोईलेंस को नहीं रोक पा रही है यह जो राइटर हैं वे कॉंग्रेस के लीडर हैं लेकिन उन्होंने अच्छी अच्छी बाते इस चीज में लिखी हैं तो यूपीस की के प्रस्पेक्टिव से वो है एक तो पुलिस में रिफॉर्मस चाहिए पुलिस का यह ऐसा लग रहा है कि या तो यह खुद जो है इंडिविज्यल रिस्पोंस था इनका कि अप धंक से एक्ट नहीं कर पाए धंक से रोक नहीं पाए या फिर दूसरा उपर से ओडर रहे थे कि आपको जो इस तरीके से काम करना है वोडेंस नहीं रोकने जो भी हो तो फुलिस की कलतीु जुडीशरि की कया कॉने पर सकती है और यहां पर देख सकती है कि वोडेंस ढंग से निप्टाई जाए जंक से निप्टाए जा लेकिन जुडिशरी ने अलार सिटी से और सेंसिटिविटी से रिस्पोंड नहीं किया जितना करना चाहिए था इस एज में जहां पर सोशल मीडिया पर तरह तरह की इमेजे इस तरह तरह की घठनाएं सामने आ रही हैं फेक वीडियो शेयर हो रही है जो है इस मेंटर को ले सकती थी और ओवरनाइट रिस्पोंड्स करके देख सकती थी वोलेंस नाओ इससे पुलिस की भी मदद हो जाती पुलिस पे प्रेशर नहीं पड़ता और साथी साथ जो है जुडिशरी को भी एक इमेज बनती कि जस्टिस हुए मैं पढ़ता हूँ मै जब पढ़ रहता है तो मुझे कोट जो है दिखाई दिया लोग की बुक में जब पढ़ रहता मैं कि जुडिशरी न्याय करे जिस्टिस करे कि अवल यह जरूरी नहीं है जरूरी है कि लोगों के सामने एक इमेज भी पहुंचे लोगों के सामने एक अउधारन भी और जब एग्जेक्यूटिव यानि पुलिस वगेरा जब यह जानती है कि जुड़ी शेरी पिल्कुल सिटीजन्स को पोट्रेट करने के लिए रेडी है, यूमन रेट्स का वोलिशन नहीं सहीगी हमारे कोर्ट तो यह ऐसी चीजे होने से तरही बार सोचती है, वोलेंस नहीं होने देती, लेकिन जो जजजेस इस चीज़ पर सुनने की कोशिश करते हैं, जैसे कि अभी बात हो रही है कि दिल्ली हाई कोट के जज़ को ट्रांसफर कर दिया गया ओवरनाइट, अलाकि मैं बता दू, जो जज़ेस मुली धरते जिनका ट्रांसफर हुआ ओवरनाइट, वो पॉलिटिकल रीजन की होज़े से नहीं था, बारा, फरवरी को ही इस बारे में बात हो गई थी, कि प्रेसिडेंट ओफ इंडिया ने हमारी चीफ जज़ेस से कंसल्ट कर लिया था, कि जज़ेस का ट्रांसफर होएगा, और उनका ट्रांसफर होता, क्योंकि प्रमोशन में उनका जाना होता, ये तो चीज पहले से डिसाइड होई थी, दिल्ली वोलेंस से का कोई भी रिलेशन नहीं है, लेकिन लोग सवाल उठा रहे हैं कि जब डिसाइड पहले हो गया था, तो केस के सुमवाई कि दोरान ही क्यों उनको ट्रांसफर किया गया, पहले क्यों नहीं किया गया और बांद नहीं किया गया, तो सवाल उठाएँ, तो एक जो मेंस के लिए आप यहाँ पर ले सकते हो, कोट्स वो एक तो सूमवोटा वाला ले सकते हो, दूसरा वाला यह ले सकते हो कि जब जजजेस, बेसिकली जब executive aware रहता है कि judiciary जो अपने citizens को protect करने के लिए ready है तो वो जो है police और executive कई चीज़े गलत करने से पहले कई बार सोचती है तो और ये जो कई बार जो है वीडियो आपने देखी होगी अभी दिली violence में कि कई communities की वीडियो आ रही है कि हिंदू जो है मस्जिद को बचा रहे हैं और मुसल्मान जो है मंदिर को बचा रहे है ये दिखाता है कि common man जो है वो शान्ती चाहता है और देश में एक social fabric बनी रहे वो नहीं चाहता कि इसके खिलाब कुछ भी काम हो जिनके खिलाब भी violence हुआ है उनको ख्याल रखना चाहिए उनका ख्याल रखना चाहिए कलमें एक वीडियो देख रहा था कि जो मजजिद पे जो मजार पे छड़के जो ज़ंडा लगाया गया था एक हिंदू नहीं आके ज़ंडा उतारा और उसके जो है काफी आसपस के लोग तारीफ कर रहे थे तो मैं अप सर लोगों से यही जो है request करता हूँ मैं किसी भी community का side नहीं ले रहा religious places का ख्याल रखें एक दूसरे के साथ बनाए रखें भारत को बहुत आगे जाना है भारत को नहीं बुलनदिया छूनी है भारत को कई मुश्किलों से जो है जूजना है climate change, terrorism हमको साथ रहना पड़ेगा साथ रहके ही सब कुछ हो सकता है यह मेरी आप से एक request फिशी claims about cows basically क्या है कि science and technology ministry ने भी हाली में जो है research and development proposal को accept किया है उन्होंने कहा है कि ठीक है जो हमारा प्रोग्राम चल रहा है सुत्रापिक, prelims के लिए important है याद रख लेना scientific utilization through research augmentation prime products from indigenous cows गाए जो हैं उनका दूद जो इतना शुद्ध होता है जो इतना लोगों के लिए beneficial होता है उस पर research करने के लिए सुत्रापिक इंडिया प्रोग्राम चला जा रहा है खास करके indigenous cows मालब हमारी देश की गायों में इतना क्या है इतना जो benefit है इस पर research होईगी तो ministry of science technology ने जो है ये इसके लिए acceptance दे दिये basically कहा जा रहा है कि Indian cows में जो है unique qualities characteristics है तो इसके लिए करेंगे तो क्या cows वास्तों में indigenous cows unique है हमारी जो देश की जो गाये है जो यहाई ही हमारी जो breed है वह क्या इतनी unique है देखो बात यह की हो भी सकती है नहीं भी हो सकती कई तरह की जो है खोती एकाउंस और कई तरह की human population है जैसे हमारे northern और western जो एडिया में लोग रहते हैं जैसे राजस्तान बिहार पंजब के गाये का दूद्ध पचा लेते हैं लेकिन southern लोग नहीं पचा पाते हैं डाइजेश नहीं कर पाते हैं तो domestic इतना जदो फाइदा हो रहा है गाउ से और जो गायों के जो यहां पर जो यूराइन है इनसे भी फाइदा बता जारे क्या वास्तों में इतना फाइदा होता है तो आप इसमें कुछ पॉइंट्स लिख सकते हैं कि जैसे यह आपका एक तो आपका सबसे अच्छा करने के बजाए कि यह जो काफी शुद्ध है काफी शुद्ध है मिनिस्ट्री ओफ आयुष को एक बार सीरिस रिव्यू करना चाहिए अपने आयुरुवेदिक टेक्स्ट का और स्कूटरिनी करनी चाहिए क्योंकि कई जो कॉंसेप्ट्स हैं कई जूटे साबित हो जाते हैं और कई जो कॉंसेप्ट हैं वो सच साबिच हो जाते हैं और एक स्ट्रिक्ट साइंटिफिक एटिटूड हमको चाहिए बही आयुरुवेद में जो भी लिखा है जो आप काउ के युराइन की बात कर रहे हो काउ के दूद की बात कर रहे हो इन पे प्रोपर स्कूरुटिनी ह होनी चाहिए और यहां पर एक अच्छी बात यह लिखी हुई है कि बेसिकली अगर आप पूरी तरीके से आयुरुवेद पर चले जाओगे तो ट्रेडिशनल विजडम को ज्यादा ही बड़ा चड़ा के जो है उपयोग आएगा ज्यादा ही जो है ट्रेडिशनल विजडम क उसको नजर अंदाज करना हो जाएगा तो एक बैलेंस रहे ट्रेडिशनल विजडम हारी हमारी उन पर साइंटिफिक स्कूटनी हो देखा जाए कौशी चीज काम कर रहे कौशी नहीं काम कर रहे तो यह चीज आप अपने जो है डाल सकते मिन्स के आंसर में गाइज यह यह यह वीडियो थैंक्स वर वचिंग जाहिए गडब्लस यौर